Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. Friends, जैसा आप सभी लोग देख रहे हैं कि डेली आपकी रात में आठ बजे बिल्कुल धुआंधार क्लास होती है, ठीक है। और आज जो हमें पढ़ना है, आज हमारा जो टॉपिक है वो है Sudhir Ranjan khastgir है, और साथ में हमें देखना है kanu Desai और samrendra nath Dutt. इन तीनों कलाकारों के बारे में आज हमको बहुत अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। और देखिए, कल संडे था, जिसने कल वाली क्लास ना देखी हो, रात में आठ बजे जो हुई थी आपके करंट अफेयर वाली, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। बाकी जो आपका ये चल रहा है डेली आठ बजे, ये तो आपका चल ही रहा है। बाकी संडे में जो अलग हो जाती है क्लास, उसको आप लोग देख लिया करिए। तो हमें पढ़ना है Sudhir Ranjan khastgir, kanu Desai, samrendra nath Dutt, ठीक है। तो चलिए फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं और सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए। सभी लोगों को गुड इवनिंग, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। चलिए अब जो जुड़ रहे हैं अपना जुड़ते रहेंगे। अब हम क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। बिल्कुल आठ बजे उपस्थित हो जाया करिए, बिल्कुल भी यहाँ पर टाइम वेस्ट वाला कोई काम नहीं है। सीधे हम स्टार्ट करेंगे, कोई बातचीत नहीं, केवल पढ़ाई पर फोकस होगा, क्योंकि कम टाइम में ज़्यादा चीज़ें देने का मेरा मेन मोटिव होता है, ठीक है। चलिए, तो ये जो हमने मनीषी डे है ये हमने कल पढ़ लिए थे। आज हमें पढ़ना है Sudhir Ranjan khastgir, ठीक है। जिसने पिछली क्लासें ना देखी हो तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो हमें पढ़ना है Sudhir Ranjan khastgir के बारे में। तो देखिए, इसमें एक चित्र देखने को मिल रहा है। इस चित्र में क्या है इसके बारे में हम देखते हैं नीचे। तो देखिए, इसमें दे रहा है डॉटर ऑफ द सॉइल। ये जो चित्र दिखाया है हमने, ये किसका है? ये जो चित्र है, क्या है नाम इसका? डॉटर ऑफ द सॉइल नाम है। और बनाने वाले कौन हैं? तो याद रखना है, ये हैं Sudhir Ranjan khastgir, ठीक है। किसने बनाया है? Sudhir Ranjan khastgir ने बनाया है। कौन सा चित्र है? डॉटर ऑफ द सॉइल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Sudhir Ranjan khastgir का जन्म की बात करें तो उन्नीस सौ सात ईस्वी में होता है। कहाँ पर? चिटगांव, बांग्लादेश में होता है, ठीक है। और शिक्षा की बात की जाए तो नंदलाल बोस के निर्देशन में इन्होंने शिक्षा कहाँ पर? शांति निकेतन में ली थी। किसकी बात हो रही है? Sudhir Ranjan khastgir की, ठीक है। जन्म होता है उन्नीस सौ सात में बांग्लादेश में। शिक्षा किससे होती है? नंदलाल बोस के निर्देशन में शांति निकेतन में। ये अपना पहला पॉइंट क्लियर होता है। फिर खास्तगीर जो है ये ब्रह्म समाज और एकेश्वरवाद के पक्षधर थे, याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। खास्तगीर जो हैं ये ब्रह्म समाज और एकेश्वरवाद के पक्षधर थे और खास्तगीर ने भारतीय देवी देवताओं के संबंध में नंदलाल बोस से जाना था। किससे जाना था? नंदलाल बोस से जाना था।
कला वैभव के मर्म को अवनींद्रनाथ टैगोर ने, टैगोर से इन्होंने समझा था। किसके बारे में? कला वैभव के मर्म को, ठीक है। और खास्तगीर ने सिंधिया स्कूल ग्वालियर में लगभग चार वर्ष कला शिक्षक पद पर कार्य भी किया है। कहाँ पर? ग्वालियर में। किसने? खास्तगीर ने। लगभग कितना? चार वर्ष तक, ठीक है। आगे सन 1955 ईस्वी में यहाँ पर दून स्कूल में इन्होंने कार्य किया और यहाँ पर खास्तगीर सीमेंट व प्लास्टर, याद रखना है सीमेंट व प्लास्टर को अपने सृजन का माध्यम बनाया था। कहाँ पर? दून स्कूल में इन्होंने जब कार्य किया था। और कांस्य ढलाई का प्रशिक्षण इन्होंने खास्तगीर ने कहाँ से? इंग्लैंड से प्राप्त किया था। कहाँ से? इंग्लैंड से। और सन 1956 ईस्वी में खास्तगीर को government college of art and craft Lucknow में प्राचार्य भी नियुक्त किया गया था। कहाँ पर? लखनऊ में प्राचार्य नियुक्त किया गया था। कब? 1956 में। सन 1961 ईस्वी में खास्तगीर को government college of art and craft Lucknow में, याद रखना है लखनऊ में प्राचार्य पद पर सेवानिवृत्त हो गए थे। कब? 1961 में, ठीक है, याद रखना है। आगे चलते हैं। खास्तगीर जो है ये चित्रण, मूर्ति, लिनोकट, चारकोल चित्रण, कैनवास पेंटिंग और तेल चित्र, पेंसिल, स्केच या फिर अन्य माध्यमों पर भी इन्होंने कार्य किया है। किसकी बात चल रही है? खास्तगीर की बात चल रही है। फिर बोल रहा है कि खास्तगीर की जो कला है, इन्होंने इनकी कला से विभिन्न मना स्थितियों से मतलब पता चलता है, इनके मन की स्थितियों का पता चलता है, ठीक है। आगे सुधीर रंजन के पूर्वजों को मुगलों ने खास्तगीर मतलब हिंदू वैद्य की पदवी दी थी। पूछा जाएगा आपसे कि खास्तगीर हिंदू वैद्य की जो पदवी मिली है, खास्तगीर का मतलब क्या होता है? हिंदू वैद्य। इसकी जो पदवी दी है किसने दी है? तो ये मुगलों ने दी है। किसको? Sudhir Ranjan khastgir को, ठीक है। और खास्तगीर को लोक जीवन का चित्रकार भी कहते हैं। क्या कहते हैं? लोक जीवन का चित्रकार भी कहते हैं, ठीक है। अच्छा ये बताइए, जो कल क्लास हुई थी रात में जिसमें हमने करंट पढ़ाया था, आप लोगों को पसंद आई कि नहीं आई? किसने किसने देखी है? छापो जल्दी से। आगे चलते हैं। जिसने ना देखी हो तो देख जरूर लीजिएगा, ठीक है, और हो सके तो नोट भी कर लीजिएगा। ऐसे ही हम संडे टू संडे सारा मटेरियल आपको करंट अफेयर का देते रहेंगे, ठीक है। पिछले एक साल से भी अगर मतलब क्वेश्चन बनता है TGT Art में आपके करंट का, तो बाहर नहीं जाएगा, ठीक है, क्योंकि मैं ना एक एक क्वेश्चन छांट रही हूँ, हर जगह से एक एक क्वेश्चन छांट छांट कर लिख रही हूँ, ठीक है। कल तो खैर पीडीएफ में दिया था, बाकी आगे से जो मिलेगा आपको हैंड रिटन में ही मिलेगा, मेरी ही राइटिंग में, ठीक है। तो देखिए पहला पॉइंट क्या दिया है आपके चित्रों में, वॉन गॉग की भांति तूलिका घातों का प्रयोग लयात्मक विधि से हुआ है, जिसके कारण चित्रों में अपूर्व गतिशीलता का अनुभव होता है। और देखिए, बहुत पूछा जाता है, माँ और शिशु नामक चित्र जो है इनकी उत्कृष्ट कृतियों में से एक है। खैर, जाने कितने लोगों ने बनाया है ये माँ और शिशु, ठीक है, इनकी कृतियों में से एक है। अन्य प्रसिद्ध चित्रों में इनका कौन कौन सा है? नग्ना, लय, नृत्यमत्ता, गुरुदेव, बापू, ये सब भी चित्र जो हैं किसके हैं? Sudhir Ranjan khastgir के हैं, ठीक है। और Sudhir Ranjan khastgir की कला में जीवन का यथार्थ देखने को मिलता है, जैसे वृद्ध, माँ, नर्तकी, पूजा, यात्रा, तालाब से वापसी, तूफान में यात्रा, अधिक अन्न उपजाऊ, ये सब किसके हैं? तो ये सब हैं अपने Sudhir Ranjan khastgir के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नर्तकी बालाएं, संथाल स्त्रियां और पलाश के पलाश के पुल बार बार, ये सब जो चित्र हैं किसके हैं? Sudhir Ranjan khastgir के। और कैसे हैं? फलकों पर उभरे हुए हैं। आगे, खास्तगीर का एक अन्य विषय कवि रविंद्रनाथ टैगोर की मुखाकृति थी। याद रखना है, रविंद्रनाथ टैगोर की मुखाकृति जो है किसने बनाई है? खास्तगीर। खास्तगीर को उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री की उपाधि से विभूषित किया गया। याद रखना है कब? उन्नीस सौ सत्तावन में। आगे चलते हैं तो देखिए ये चित्र है, ये चित्र Sudhir Ranjan khastgir का है, ठीक है। आगे चलते हैं और देखिए इनका आज लास्ट पॉइंट जो है ये है, खास्तगीर के जो चित्र हैं ये म्यूनिसिपल म्यूजियम कहाँ? Allahabad, national gallery of modern art New Delhi, Chitrakala Parishad Bangalore में ये सब देखे जाते हैं। किसके चित्रों को? खास्तगीर के चित्रों को, ठीक है। अब यहाँ से जो है अपने भाई साहब खास्तगीर कंप्लीट हो जाते हैं। यहाँ से हमें पढ़ना है आगे kanu Desai के बारे में। क्या पढ़ना है kanu Desai के बारे में, तो देख लेते हैं। तो देखिए kanu Desai, अब इनके बारे में देखते हैं तो याद रखना है कि गुजरात के विख्यात कलाकार हैं kanu Desai, जिनका जन्म कब होता है? 1907 ईस्वी में। कब होता है? 1907 में। कहाँ के हैं ये? गुजरात के हैं। kanu Desai की कला शिक्षा जो है ये शांति निकेतन में हुई थी और इनके जो गुरु हैं कौन हैं? नंदलाल बोस हैं। किसके गुरु हैं? kanu Desai के। और अध्ययन के उपरांत kanu Desai जो हैं ये गुजरात विद्यापीठ में कला के प्राध्यापक भी हो गए थे। याद रखना है, पूछा जाएगा कि kanu Desai कहाँ पर प्राध्यापक हुए, तो ये गुजरात में।
कला के। आगे, kanu Desai ने प्रायः परंपरावादी शैली में चित्र की रचना की है। कौन सी शैली में? परंपरावादी शैली में। और kanu Desai के चित्रों में रेखा का सौंदर्य देखते ही बनता है। याद रखना है, इनमें इनकी जो विशेषता है क्या है? रेखा की सौंदर्यता। और kanu Desai के सभी चित्रों में कोमल रंग और रेखाओं का प्रभाव देखने को मिलता है। किसके चित्रों में? kanu Desai के। और रेखा का सौंदर्य भी इन्हीं में देखने को मिलता है। और इनके कुछ चित्र हैं, इस प्रकार है, देख लेते हैं। राधा कृष्ण है, मीरा, उत्सव, त्योहार तथा श्रृंगारिक प्रसंगों से संबंधित चित्र ही इनकी, इन्होंने अधिक बनाए हैं। किसकी बात हो रही है? kanu Desai के ये सब चित्र हैं। राधा कृष्ण, मीरा, उत्सव, त्योहार, श्रृंगारिक प्रसंग, ये सब जो चित्र हैं किसके हैं? kanu Desai के हैं। और इनका जो संबंध है चलचित्र जगत से भी है। किससे? चलचित्र जगत से भी है। इन्होंने मूवियाँ भी बनाई हैं। तो कौन-कौन सी? kanu Desai ने अनेक उत्तम फिल्मों में कला निर्देशक का काम किया है। किसका? कला निर्देशक का। राम राज्य, बैजू बावरा और झनक झनक पायल बाजे, ये सब किसकी हैं? ये सब हैं अपनी kanu Desai की हैं। ठीक है। और एक चीज़ और याद रखना है कि kanu Desai के चित्र प्रायः तीन प्रकार के हैं। कौन-कौन से हैं? रंग चित्र हैं, दूसरे रेखा चित्र हैं, तीसरे छाया चित्र हैं। तीन प्रकार के हैं kanu Desai के चित्र। पहला है रंग चित्र, रेखा चित्र, छाया चित्र। ठीक है, आगे देखते हैं। रंग चित्रों में kanu Desai ने जल रंग माध्यम का प्रयोग किया है। किसमें? kanu Desai ने जल रंग माध्यम का प्रयोग किया है। और रेखा चित्र और छाया चित्र में kanu Desai ने काली स्याही का प्रयोग किया है। याद रखना है, ठीक है, याद रखना है। रंग चित्रों में किसका यूज हुआ है? जल रंग का। और रेखा और छाया में काली स्याही का। kanu Desai के सुंदर चित्रों में कौन-कौन है? राधा कृष्ण, भारत माता, वट सावित्री और अर्चना, ये सब किसकी हैं? kanu Desai की। ठीक है, तो यहाँ से हमारे kanu Desai भी कंप्लीट हो जाते हैं। अब हमारे जो लास्ट कलाकार हैं samrendra nath Gupt, इनके बारे में थोड़ा सा है, जान लीजिए। चलिए, samrendra nath Gupt जो है ये सन अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में samrendra nath Gupt का जन्म कहाँ? कोलकाता में होता है। कब होता है? अठारह सौ सत्तासी में। किसका? samrendra nath Gupt का। कहाँ पर? कोलकाता में। और इनकी जो कला शिक्षा है ये कलकत्ता कला विद्यालय में हुई थी, याद रखना है। और अवनींद्रनाथ टैगोर जो हैं इनके कला गुरु थे। कौन थे इनके गुरु? ये हैं अवनींद्रनाथ टैगोर। और samrendra nath Gupt को Mayo College of Arts and Craft Lahore का प्रथम भारतीय प्राचार्य नियुक्त किया था। इम्पॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। samrendra nath Gupt को मेयो कॉलेज लाहौर का प्राचार्य बनाया गया था, ठीक है। और 1914 ईस्वी में ये असित कुमार हलदार के साथ जोगीमारा के भित्ति चित्रों की भी इन्होंने प्रतिलिपियां बनाई थी। कहाँ की? जोगीमारा की। किसके साथ मिलकर? असित कुमार हलदार के। कब? 1914 में। हम्म, अब देखिएगा अच्छे से, चलिए। और इनका लास्ट पॉइंट है, सन उन्नीस ईस्वी में इनका निधन हो गया था। किसका? समरेंद्र नाथ गुप्त का। अब देखिए यहाँ से जो हमारे ये जितने भी कलाकार थे ये सब कंप्लीट हो जाते हैं। अब यहाँ से जो हमारे कलाकार स्टार्ट होंगे ये सब होंगे अपने बंगाल स्कूल के कलाकार, ठीक है, जिसमें से हम जो कल पढ़ेंगे पहले कलाकार का नाम होगा नंदलाल बोस, ठीक है। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे कल। तो सभी लोग बताइए क्लास कैसी लगी, सभी को अच्छा लगा क्लास में कि नहीं, क्लास हेल्पफुल हो रही है या नहीं? हम्म चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और लाइक वाइक कर दीजिएगा, बाकी आप लोग उपस्थित हो जाया करिए, इतना ही मेरे लिए काफ़ी है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर कल बढ़िया नंदलाल बोस के साथ, ठीक है, चलिए।